दोस्तों कल के वीडियो से आप लोगों को दो कंफ्यूजन क्रिएट हुए थे जिनको यहाँ पर क्लियर करेंगे। जैसे कि पहला कंफ्यूजन आपके माइंड में था कि सर जो ब्राजील है ये किस कॉन्टिनेंट में आता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको कॉन्टिनेंट्स दिखा देता हूँ कौन-कौन से कॉन्टिनेंट्स हैं यहाँ पर। एक तो ये रहा Australia, Asia, Europe, Africa, North America और ये नीचे आपको साउथ अमेरिका आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर देखो आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी मन में नहीं रखना है, ब्राजील जो है ये साउथ अमेरिका का एक देश है। तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ जो अमेजन के जंगल हैं वो इसी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं। यहाँ पर देखो साफ साफ आपको दिख रहा होगा ब्राजील ऑन वर्ल्ड मैप। तो यहाँ पर वर्ल्ड मैप में ब्राजील कहाँ पर है वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो सारे कॉन्टिनेंट हम लोग देख चुके हैं। इस तरीके से आपको यहाँ पर देखिए जो, जो चीज़ मैंने यहाँ पर बताई थी आपको साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में ये ब्राजील आपको दिख जाएगा। तो बड़े अच्छे से आपको यहाँ पर ये दिख रहा होगा, एक बार अच्छे से एक बार फिर से आप इसको देख लेंगे। ब्राजील देश जो है ये यहाँ पर आपका रहता है। तो यहाँ पर पहला कंफ्यूजन आपका क्लियर हो गया। चलते हैं दूसरे कंफ्यूजन की तरफ। दोस्तों दूसरा कंफ्यूजन आपको इस वाले क्वेश्चन में हुआ था जिसमें एक क्वेश्चन था कि वॉक टू वर्क अभियान भारत के किस राज्य में शुरू किया गया है। तो यहाँ पर देखो बाई मिस्टेक यहाँ पर मणिपुर लिख गया है, यहाँ पर होगा मेघालय। तो इसको आप लोग करेक्ट कर लेंगे। हालांकि आप लोगों को जो पीडीएफ प्रोवाइड किया जाता है उसमें सारे करेक्शन कर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर देखो ये जो मणिपुर था इसका राइट आंसर यहाँ पर मेघालय होगा, ये प्रिंटिंग में मिस्टेक था। उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर आपको आ, आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने आपको उसी तरीके से मेघालय के मुख्यमंत्री, राज्यपाल तथा मैप में भी आपको मेघालय प्रदर्शित किया था। तो यहाँ पर एक बार फिर से आप सभी लोग देखेंगे, अब वॉक टू वर्क अभियान जो है इसको मेघालय राज्य में शुरू किया गया था। तो यहाँ पर मणिपुर की जगह मेघालय हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ में शुरू करते हैं 3 सितंबर 2019 के करंट अफेयर्स के सभी क्वेश्चंस को। पूरा वीडियो बड़े ध्यान से देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों आपको बता दूं पूरे देश में इस समय ट्रैफिक को लेकर एक नए नियम लागू कर दिए गए हैं। तो इसको लेकर आज का पहला क्वेश्चन क्या बना है वो समझते हैं। आज का सबसे पहला हमारा क्वेश्चन बना है कि मोटर वाहन संशोधन एक्ट 2019 के प्रावधान किस तिथि को लागू हो गया है। तो यहाँ पर देखो ये जो रूल्स हैं मोटर व्हीकल्स के नए वाले, इसको 1 सितंबर 2019 से पूरे देश में लागू कर दिया गया है। हालांकि 3 राज्य ऐसे हैं जिन्होंने अभी इसके लिए पूरी तरीके से हामी नहीं भरी है, लेकिन जल्दी से वहां पर भी ये लागू कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर देखो 1 सितंबर 2019 से मोटर वाहन संशोधन एक्ट 2019 को पारित कर दिया गया है। इसके अनुसार होगा क्या, जो ट्रैफिक के रूल्स होते हैं उसमें जो फाइन लगते हैं उनमें इंक्रीमेंट कर दिया गया है। तो सबसे ज़रूरी जो चीज़ चीज़ें हैं उन सभी के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखो मैंने आपको एक पूरी लिस्ट प्रोवाइड करा दी है जिसको आप पीडीएफ डाउनलोड करके रिवाइज कर लोगे, जिसमें ना केवल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जबकि आप लोगों को रोड पर चलते समय किस चीज़ को लेकर कितना फाइन लगाया जा सकता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी हैं। और हर एक टॉपिक से, हर एक पॉइंट से एक क्वेश्चन बन सकता है। जैसे कि सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है, सबसे बड़ी गलती हम लोग क्या करते हैं गाड़ी चलाते समय, हम लोग सीट बेल्ट पहनना भूल जाते हैं। दूसरा, जब भी हम लोग बाइक चलाते हैं तो हम लोग हेलमेट लगाकर नहीं निकलते हैं। तो इन दो चीज़ों को सबसे पहले देखेंगे। अगर आप बिना सीट बेल्ट लगाकर गाड़ी चलाते हैं तो आपको पहले सौ रुपये तक का फाइन देना पड़ता था, जबकि जो कि अब बढ़ाकर एक हज़ार रुपये कर दिया गया है। यानी कि अगर आप बिना सीट बेल्ट के गाड़ी चलाते हो तो आपके ऊपर एक हज़ार रुपये का फाइन लगाया जा सकता है। अब दोस्तों बात आती है, अगर हम लोग बाइक चलाते समय हेलमेट लेकर नहीं निकलते हैं तो उस समय क्या होगा। तो देखो, बिना हेलमेट के वाहन चलाने पर अब आपको एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना आपसे वसूला जाएगा। साथ ही साथ में आपका जो लाइसेंस है उसको तीन महीने तक के लिए निलंबित किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि घर से जब भी आप बाइक पर निकलते हैं तो हेलमेट पहनकर ज़रूर निकलें। इसके अलावा और भी बहुत सारे पेनाल्टीज़ हैं जिसको यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे, एक दो और खास खास देखेंगे। जैसे कि अगर आप मोबाइल से बात कर रहे हैं, गाड़ी चलाते समय मोबाइल से बात कर रहे हैं, तो पहले आपको एक हज़ार रुपये देना पड़ता था, अब इसमें एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर इसको पाँच हज़ार रुपये कर दिया गया है। इसी तरीके से शराब पीकर अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो पहले आपको टू थाउजेंड रुपीज़ देने पड़ते थे, जिसको बढ़ाकर दस हज़ार रुपये कर दिया गया है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे यहाँ पर देखें, हर एक पॉइंट एक अपने आप में क्वेश्चन बन जाएगा। तो इन पॉइंट्स को पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लेना। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर रेगुलर बेसिस पर शेयर करी जाती है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगला क्वेश्चन बना है जीडीपी को लेकर। इस समय जीडीपी को लेकर बहुत ज़्यादा चर्चा चल रहा है। तो क्वेश्चन ये बना है कि वित्त वर्ष 2019 से 20 की पहली तिमाही में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रह गई है। तो यहाँ पर देखते हैं इसका जो परसेंटेज है वो रह गया है पाँच प्रतिशत। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि वित्त वर्ष 19 से 20 की, एक चीज यहाँ पर याद रखना है, बात हो रही है पहली तिमाही की, ठीक है। अगर यहाँ पर दूसरी या तीसरी तिमाही लिखा होगा तो आंसर पाँच परसेंट नहीं होगा। पहली जो तिमाही होती है उसमें जो वृद्धि दर है जीडीपी की वो है पाँच प्रतिशत। अब यहाँ पर आपको कुछ और चीजें समझना है, जैसे कि क्या होता है कि इस समय जो ईयर चल रहा है जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, यानी कि 2019 से जो ईयर चल रहा है उसको बोला जाता है असेसमेंट ईयर, ठीक है। इसके अलावा जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो होता है एक अप्रैल से 31 मार्च के बीच में। जितनी भी भारत में फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ होती हैं, फाइनेंशियल डेटा होता है, उसको 1 अप्रैल से 31 मार्च के बीच में इवेल्युएट किया जाता है।
जैसे कि जो भी आप इनकम टैक्स का रिटर्न भरोगे या फिर जो जीडीपी का कैलकुलेशन होगा वो सब जनवरी से दिसंबर वाले मंथ में नहीं होगा, उसका जो इवेल्युएशन है उसको फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से किया जाता है, यानी कि उसको 1 अप्रैल से 31 मार्च के बीच में इवेल्युएट किया जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ मैं आपको बता दें इस समय जो पहली तिमाही है 2019 से 20 फाइनेंशियल ईयर का जो पहली तिमाही का जो इस समय जीडीपी आया है वो पिछले छह वर्षों में सबसे नीचे के स्तर पर पाया गया है। साथ ही साथ में अगर आपसे एक प्रश्न पूछा जाए कि भारत का जो जीडीपी है वो कितने दिनों के बाद में इवेल्युएट किया जाता है, तो देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इसको हर तीसरे महीने के बाद में इसको कैलकुलेट किया जाता है। तो इसका मतलब आप ये मत समझना कि जीडीपी अगर एक बार पाँच प्रतिशत हो गई तो पूरे साल पाँच प्रतिशत रहेगी, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं सोचना है। आपके मन में एक डाउट क्लियर रखना है कि जीडीपी हर तीसरे महीने में इवेल्युएट करी जाती है, यानी कि सर अगले तीन महीने में हो सकता है इंडिया इंप्रूवमेंट कर ले, बिल्कुल सही बात है, हो सकता है इंडिया यहाँ पर इंप्रूवमेंट कर ले। साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पर एक फोटो दिखाता हूँ। इस फोटो में आप देख सकते हैं इस बार का जो पहला तिमाही है उसमें जीडीपी ग्रोथ रेट है पाँच प्रतिशत। साथ ही साथ में लगातार चौथा ऐसा क्वार्टर है जिसमें हम लोग जो हमारा जीडीपी है वो डाउन होता जा रहा है। देखो यहाँ पर सेवन परसेंट था, उसके बाद में सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट हो गया, फिर फाइव पॉइंट हो गया और अब गिरकर पाँच परसेंट तक ये पहुंच गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसी दौरान यानी कि पिछले साल 2018 से 19 वाले फाइनेंशियल ईयर में इसी यानी कि पहले क्वार्टर का जो जीडीपी ग्रोथ था वो कितने परसेंट था, तो पिछले साल की अगर बात की जाए तो उस समय जीडीपी हमारा था आठ प्रतिशत, जो कि तीन परसेंट का गिरावट आया है और इस समय हो गया है पाँच प्रतिशत। तो ये भी एक प्रश्न बन सकता है कि पिछले साल के कंपैरिजन में सेम पीरियड के दौरान जीडीपी में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है, तो आंसर टिक करोगे कि जीडीपी में तीन प्रतिशत की गिरावट देखी गई है। अब आपको बता दूं जीडीपी की जो कैलकुलेशन है वो किस तरीके से की जाती है। तो यहाँ पर आपको मैंने बताया कि जो जीडीपी होती है वो हर तीन महीने में इवेल्युएट करी जाती है और इसकी शुरुआत होती है एक अप्रैल से इकतीस मार्च के बीच में। तो यहाँ पर क्या होता है, अप्रैल से यहाँ पर पूरा साल जो है वो शुरू होता है। तो अप्रैल हर तीन महीने बाद कैलकुलेट होती है, यानी कि अप्रैल से मई तक का एक स्लॉट होगा, जुलाई, अगस्त और सितंबर ये दूसरा स्लॉट होगा, अक्टूबर, सितंबर और दिसंबर, नवंबर और दिसंबर ये हमारा तीसरा स्लॉट होगा और जनवरी, फरवरी और मार्च ये हमारा चौथा स्लॉट होगा। यानी कि साल, पूरे साल की अगर बात करी जाए तो कुल मिलाकर चार बार जीडीपी कैलकुलेशन करी जाती है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। अभी जो इस समय डेटा रिलीज किए गए हैं वो हैं पहले स्लॉट के, यानी कि पहले क्वार्टर की, तो इस वाले के डेटा है जिसमें जो जीडीपी है वो है पाँच प्रतिशत। अब देखते हैं कि बाकी के बचे हुए तीन स्लॉट्स में भारत का जो जीडीपी है वो कितने परसेंट रहेगा, बढ़ता है या घटता है, उस हिसाब से मैं आपको बताता रहूंगा।
करेंट अफेयर्स का अगला प्रश्न बना है कि हाल ही में किस लेफ्टिनेंट जनरल ने आर्मी स्टाफ के वाइस चीफ का पदभार ग्रहण कर लिया है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Manoj Mukund Naravane. Option B यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि हाल ही में मनोज मुकुंद नरवणे ने लेफ्टिनेंट जनरल ने आर्मी स्टाफ के वाइस चीफ का पदभार संभाल लिया है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको मनोज मुकुंद नरवणे का फोटो भी आपको दिखा देते हैं सो that आपको अच्छे तरीके से ये पॉइंट क्लियर हो जाए। तो ये फोटो है मनोज मुकुंद जी का, जिन्होंने अभी हाल ही में आर्मी स्टाफ के वाइस चीफ का पदभार संभाल लिया है। करेंट अफेयर्स के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या बना है। देखिए दोस्तों I double S F world cup का जो एक कंपटीशन है वो अभी चल रहा है, जिसके दौरान क्वेश्चन ये बना है कि भारत की यशस्विनी यशस्विनी देसवाल ने I double S F world cup में महिलाओं की कितने मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीत लिया है। तो यहाँ पर आपको बता दूं, यशस्विनी देसवाल ने I double S F world cup में 10 मीटर के इवेंट में स्वर्ण पदक जीत लिया है, यानी कि गोल्ड मेडल को जीत लिया है। तो सबसे पहले मैं आपको एक फोटो दिखा देता हूं जिसमें कि यशस्विनी देसवाल ने यहाँ पर इवेंट के बाद में जिस तरीके से फोटो खिंचवाया था, ये मैं फोटो आप इंडिया के फ्लैग के साथ में देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। इससे पहले एक प्रश्न यहाँ पर और भी बन सकता है, जैसे कि ये जो I double S F world cup है इसका वेन्यू क्या है, तो इसका वेन्यू है रियो डी जेनेरियो। ठीक है, एक प्रश्न यहाँ पर यह भी बन सकता है कि आपसे अलग से पूछा जा सकता है कि यशस्विनी देसवाल जो हैं ये किस खेल से संबंधित है, तो आपको बताना है कि यशस्विनी देसवाल जो हैं ये शूटिंग से संबंधित है, तो शूटिंग उसका राइट आंसर आप लोग टिक कर दोगे। और I double S F world cup में उन्होंने कितने मीटर में गोल्ड मेडल जीता है, तो राइट आंसर हो जाएगा टेन मीटर इवेंट में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। यशस्विनी का फोटो भी आपको दिखा चुका हूं सो that अच्छे से आपको ये चीजें समझ में आ जाए। करेंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन क्या बनेगा? क्वेश्चन ये बनेगा कि एक रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा देश 2025 तक कोकिंग कोल का सबसे बड़ा आयातक देश बन जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारत देश जो है ये 2025 तक कोकिंग कोल का सबसे बड़ा आयातक देश बन जाएगा। एक चीज यहाँ पर समझना, आयातक और निर्यातक में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। निर्यात का मतलब होता है अपने देश के माल को किसी दूसरे देश में भेजना, और आयातक मतलब आना, आना मतलब किसी दूसरे देश से चीजों को अपने देश में लेकर आना। तो भारत में जो कोकिंग कोल है इसकी खपत में अभी रिसेंट के कुछ सालों में ग्रोथ देखी गई है, जिसके अनुसार अनुमान लगाया गया है कि 2025 तक भारत जो है वो कोकिंग कोल का सबसे बड़ा आयातक देश बन जाएगा।
अब यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि ये जो रिपोर्ट है कि भारत ऐसा करेगा, ये किस रिपोर्ट में पब्लिश हुआ है। तो ये जो रिपोर्ट है ये है फिच सॉल्यूशंस मैक्रो रिसर्च, इस रिपोर्ट में इसको पब्लिश किया गया है। एक्चुअल में ये जो कोक होता है, कुकिंग कोक जो होता है, इसका इस्तेमाल जो होता है इंडस्ट्री में, खास करके जो स्टील इंडस्ट्री होती है उसमें स्टील को गलाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, पिछले कई दिनों से अगर आप लोग करंट अफेयर्स को फॉलो कर रहे होंगे तो भारत का जो स्टील मार्केट है वो बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है। चूँकि भारत का स्टील मार्केट ग्रो कर रहा है तो जाहिर सी बात है स्टील के प्रोसेसिंग में इस कोकिंग कोल का इस्तेमाल किया जाता है। इस वजह से भारत जो है ऑस्ट्रेलिया से बड़ी मात्रा में कोकिंग कोल का इम्पोर्ट भी कर रहा है। तो इसका राइट आंसर एक बार फिर से देख लेंगे, कोकिंग कोल 2025 तक सबसे बड़ा आयातक देश बन जाएगा भारत। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बनेगा, इप्सॉस द्वारा किए गए एक सर्वे के अनुसार ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर आया है? तो देखो 28 देशों को लेकर एक ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स बनाया गया है, जिसमें कि 28 देशों में भारत जो है वो नौवें स्थान पर आया है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, भारत जो है हैप्पीनेस ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में नौवें स्थान पर आया है। एक चीज का यहाँ पर ध्यान रखना, इस इंडेक्स को बनाया किसने है, तैयार किसने किया है, इस बेसिस पर इसका आंसर भी चेंज हो सकता है। जैसे इस वाले इंडेक्स को तैयार किया है इप्सॉस नाम की एक कंपनी ने, तो यहाँ पर इसको आप लोग याद रखेंगे क्योंकि ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कैलकुलेट किया जाता है। यहाँ पर इन्होंने दुनिया के 28 देशों को लिस्ट में रखा है, जिसमें कि भारत जो है वो नौवें स्थान पर आया है। तो यहाँ पर एक, आप एक हैप्पीनेस का फोटो भी देख सकते हैं, सो that आपको अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएं। करंट अफेयर्स के अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अभी एक सूचकांक जारी किया गया है जिसमें दुनिया के सबसे ज़्यादा सुरक्षित शहरों की लिस्ट बनाई गई है। उसमें सुरक्षित शहरों के सूचकांक 2019 में भारत का सबसे सुरक्षित शहर कौन सा पाया गया है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मुंबई जो है ये भारत का सबसे ज़्यादा सुरक्षित शहर माना गया है। मुंबई के बाद में नंबर आता है दिल्ली का, तो मुंबई सबसे ज़्यादा सुरक्षित है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ साफ लिखा है दुनिया के सबसे सुरक्षित शहरों में शामिल भारत के दो शहर। तो यहाँ पर फोटो से भी आपको समझ आना चाहिए कि यहाँ पर ये इंडिया गेट की फोटो, इसका मतलब है दिल्ली को शामिल किया गया है। और इस तरफ आपको ये इमारत कौन सी है ये चीज़ आप लोग कमेंट करके बताएंगे। और ये इमारत जो है ये मुंबई में स्थित है, इस वजह से यहाँ पर मुंबई दूसरा शहर हो जाएगा। अब इस पूरी लिस्ट को आप लोग अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो सबसे पहले ये समझो किस रिपोर्ट में ये चीज़ें पब्लिश करी गई हैं। तो एक रिपोर्ट है जिसको बोलते हैं इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट। इस रिपोर्ट के अनुसार पहले नंबर पर है टोक्यो। तो ये भी आपको याद रखना है कि दुनिया का सबसे ज़्यादा सुरक्षित शहर अगर कोई है तो वो है जापान का टोक्यो।
इसके अलावा दूसरे नंबर पर आता है सिंगापुर, तीसरे नंबर पर आता है ओसाका, और मुंबई जो है ये ग्लोबल लिस्ट में 45वें नंबर पर आता है, और दिल्ली जो है ये फिफ्टी टू से, फिफ्टी सेकेंड नंबर पर आ रहा है। लेकिन अगर भारत की बात करी जाए तो मुंबई जो है ये पहले स्थान पर आ गया और दिल्ली जो है ये दूसरे स्थान पर हो जाएगा। करंट अफेयर्स के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसने बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल के रूप में कार्यभार संभाला है? तो ये वाला क्वेश्चन हम लोग पहले भी कर चुके हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा विवेक कुमार जौहरी ने बीएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल के रूप में कार्यभार संभाला है। तो यहाँ पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं, आ, यहाँ पर बीएसएफ का लोगो भी आपको दिख रहा होगा और इस तरफ आपको दिख रहे होंगे जिनके बारे में यहाँ पर बात हो रही है विवेक कुमार जौहरी। तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने हैं विवेक कुमार जौहरी। करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बना है, अमेरिका की किस इंस्टीट्यूट के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन के लिए नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया जाएगा? तो अमेरिका का एक फाउंडेशन है जिसका नाम है the Bill and Melinda Gates Foundation, उसके द्वारा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा चला गया एक मिशन जिसका नाम है स्वच्छ भारत मिशन को सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करने के लिए एक अवार्ड से सम्मानित करने की घोषणा करी गई है। यहाँ पर आप Bill and Melinda Gates Foundation का फोटो भी देख सकते हैं जिसके द्वारा पीएम मोदी जी को इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। अब आपको बता दें बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन करता क्या है, ये इसी तरीके के काम करता है, स्वच्छता के क्षेत्र में, गरीबी मिटाने के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, इन सभी के क्षेत्रों में काम करता है। बात रही यहाँ पर भारत का स्वच्छ भारत मिशन, इसको दो, दो अक्टूबर 2014 में इसकी शुरुआत करी गई थी। करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बना है कि श्रीलंका के किस तेज गेंदबाज ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज का रिकॉर्ड बना दिया है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा लसित मलिंगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि श्रीलंका के तेज गेंदबाज लसित मलिंगा ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड बना दिया है। अगला प्रश्न है, करंट अफेयर्स का अगला प्रश्न है, वैज्ञानिकों ने किस देश में मानव की लगभग 3.8 मिलियन वर्ष पुरानी खोपड़ी की खोज कर ली है? तो एक देश है जिसका नाम है इथियोपिया। इथियोपिया इथियोपिया देश के वैज्ञानिकों ने 3.8 मिलियन वर्ष पुरानी एक खोपड़ी को खोज लिया है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर उस खोपड़ी का फोटो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ। ये वाला फोटो जो आप देख रहे हैं ये वही खोपड़ी है जो कि 3.8 मिलियन वर्ष पुरानी पाई गई है, जिसको अभी रिसेंट में इथियोपिया देश में पाया गया है। अब हम लोग देखेंगे वर्ल्ड के मैप में ये जो देश है इथियोपिया, ये कहाँ पर स्थित है। तो आप इसका फोटो देख सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पर आपको ये जो देश दिख रहा है ये है इथियोपिया देश, जिसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है।
दोस्तों ये तो थे आज के क्वेश्चन। आज शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का रिवीजन। सबसे पहला क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि सैफ अंडर 15 का खिताब किस देश ने जीत लिया है? मेगा वेंडर मीट 2019 को भारत के किस शहर में आयोजित किया गया है? भारत के किस राज्य की कंदागी साड़ी को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है? आई होप आप सभी प्रश्नों का राइट आंसर देंगे। साथ ही साथ में आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो दिल से इस वीडियो को शेयर करने में ना भूलें।